हेलो एवरीवन, हम इकोनॉमी को स्टडी कर रहे हैं और ये वीडियो आपके हर उस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है जिसमें इकोनॉमी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब तक हम डिस्कस कर चुके हैं इकोनॉमी की डेफिनेशन और इकोनॉमी के कुछ टाइप। इकोनॉमी का फर्स्ट टाइप कम्युनिज्म, जिसमें हमने देखा कि यहाँ पर जो इकोनॉमी है वो गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल होती है। इकोनॉमी का सेकेंड टाइप कैपिटलिज्म, और यहाँ पर हमने देखा कि ओपन मार्केट होता है और यहाँ की जो इकोनॉमी है वो मार्केट फोर्सेज के द्वारा कंट्रोल होती है। ये मार्केट फोर्सेज क्या होते हैं? तो मार्केट फोर्सेस होते हैं demand and supply. Demand and supply क्या होती है? तो डिमांड का मतलब होता है मांग और सप्लाई का मतलब होता है आपूर्ति। अब आप बोलोगे कि मैम हिंदी ट्रांसलेशन नहीं बताना है, आपको इसको एक्सप्लेन करना है, तो एक्सप्लेन करते हैं। सबसे पहले डिमांड को समझो। मान लो आपने एक विश की, आपको लगता है कि आपको एक फ़ोन लेना है, तो क्या विश करने से आपको फ़ोन मिल जाएगा? मिल सकता है अगर आप चिल्ड्रन हैं और आपको जो पेरेंट्स हैं वो आपको दिलवा दें, लेकिन अगर आप एक मैच्योर पर्सन हैं, खुद कमाते हैं, तो आपको विश करने से फ़ोन नहीं मिलेगा। उसके साथ में आपके पॉकेट में मनी भी होना चाहिए। मतलब जो डिमांड है वो रिप्रेजेंट करती है मनी को। ओके, अगर हम ये बोलें कि मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड हो रही है फ़ोन की, मतलब मार्केट में बहुत ज़्यादा क्या हो रही है, फ़ोन खरीदने वाले लोगों की जो संख्या है वो इंक्रीज़ हो रही है, मतलब लोगों के पास में मनी बढ़ रहा है। ओके, तो डिमांड को समझो मनी से। बात आती है सप्लाई की। सप्लाई का मतलब होता है प्रोडक्शन, और प्रोडक्शन किसका होगा? प्रोडक्शन या तो गुड्स का होगा या सर्विसेज का होगा। ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि इकोनॉमी में गुड्स एंड सर्विसेज का क्या रोल होता है। ओके, तो गुड्स एंड सर्विसेज का जो प्रोडक्शन है, अगर प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है तो इससे भी जो मार्केट में इकोनॉमी है वो इफेक्ट होगी। आगे हम इन सारी चीज़ों को जब रिलेट करोगे तब आप इनको और अच्छे से समझ पाओगे। सिंपल तरीके से आप ये समझो कि demand and supply में अगर बैलेंस बना रहता है, मतलब जितनी मांग है उतनी अगर मार्केट में सप्लाई हो रही है, जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई अगर मार्केट में हो रही है, तो इकोनॉमी जो है वो एक बैलेंस तरीके से मेंटेन रहती है। लेकिन इन दोनों के बैलेंस में अगर कुछ गड़बड़ होती है, चाहे तो डिमांड बढ़ जाए चाहे सप्लाई बढ़ जाए, चाहे डिमांड कम हो जाए चाहे सप्लाई कम हो जाए, तो इसकी वजह से जो इकोनॉमी जो है उसमें भी उसमें भी कुछ फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है। इस तरीके से समझो कि मान लो मार्केट में डिमांड जो है वो बढ़ गई, जैसे कि एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं। मान लो पहले मार्केट में 1000 पर्सन थे और 1000 फ़ोन की अवेलेबिलिटी थी, तो क्या होगा, 1000 पर्सन को फ़ोन खरीदना है, 1000 फ़ोन है, बैलेंस बना रहेगा, इकोनॉमी में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, एक बैलेंस वे में इकोनॉमी जो है आगे बढ़ती रहेगी। लेकिन कुछ चेंज हुआ, मार्केट में जो है वो मनी बढ़ गया, मतलब पहले 1000 लोगों के पास में मनी इतना था कि उनको फ़ोन लेना है, अब 2000 लोगों के पास में मनी बढ़ गया है, मतलब मार्केट में मनी की अवेलेबिलिटी ज़्यादा हो गई है, मतलब डिमांड जो है वो इंक्रीज हो गई है और फ़ोन की संख्या 1000 ही है। अब इससे क्या होगा, डिमांड जब ज़्यादा बढ़ेगी और सप्लाई जो है वो सेम है या कम हो गई है, तो इससे पहले जिन फ़ोन की कीमत जो प्राइस है, मान लो फ़ोन, एक फ़ोन की प्राइस उस टाइम थी, जब पहले बैलेंस था उस टाइम प्राइस थी टेन थाउजेंड। तो जब पहले दस हज़ार में एक फ़ोन मिल रहा था, अब दो हज़ार लोग हो गए हैं, दो हज़ार लोगों के पास में पैसा हो गया, तो लोग बोलेंगे मैं ग्यारह हज़ार दूंगा, मैं बारह हज़ार दूंगा, मैं तेरह हज़ार दूंगा, और हो सकता है कि फ़ो-, एक फ़ोन की प्राइस जो है वो बीस हज़ार या पच्चीस हज़ार तक चली जाए। तो इससे क्या होगा, inflation बढ़ेगा। तो जब भी मार्केट में डिमांड ज़्यादा हो और सप्लाई कम हो, मतलब सप्लाई से अगर कंपैरिजन करें डिमांड का तो डिमांड ज़्यादा हो, मतलब मनी मार्केट में अगर ज़्यादा होगा तो इससे जो है वो inflation इंक्रीज होगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अगर मार्केट में सप्लाई ज़्यादा है, मान लो फ़ोन हज़ार है और लोग खरीदने वाले पहले कितने थे, हज़ार लोग थे, तो बैलेंस था। अब सप्लाई में जो है वो प्रोडक्शन में जो है वो इंक्रीज हो गया है, दो हज़ार फ़ोन हो गए हैं मार्केट में और ख़रीदने वाले लोग हैं एक हज़ार ही। अब इससे क्या होगा, पहले जो फ़ोन दस हज़ार में मिल रहा था, अब हज़ार लोग खरीदने वाले हैं, दो हज़ार लोग, दो हज़ार जो है वो प्रोडक्शन हो गया, दो हज़ार बेचने वाले हैं। तो इससे क्या होगा कि लोग यहाँ पर छूट, ऑफर सुनते हो ना आप मार्केट में, ऑफर जो है वो ऑफर इसीलिए दिया जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो, बिक्री हो। अब आप बोलोगे कि वो बेचे ही ना, जब दो हज़ार लोग हों तभी बेचे, ऐसा नहीं होता है। जब किसी चीज़ का प्रोडक्शन हुआ है तो एक इकोनॉमी को मेंटेन करने के लिए उनका जो सेलिंग करना है वो भी ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर वन थाउजेंड लोग हैं अब और दो हज़ार फ़ोन हो गई, तो क्या होगा, लोग जो हैं उनको कम प्राइस में भी फ़ोन मिल जाएगा। तो जब डिमांड कम हो लेकिन सप्लाई ज़्यादा हो मार्केट में, तो इससे क्या होता है, deflation होता है, आर्थिक मंदी आती है। अब ये inflation और deflation होता क्या है, क्यों है, ये तो हमने डिस्कस कर लिया। अब इनको कौन कंट्रोल कर सकता है? देखो, मार्केट में मनी की अवेलेबिलिटी अगर ज़्यादा हो रही है तो उसको दो तरीके से कंट्रोल होता है। आरबीआई जो है उसके पास में पावर होती है कि वो मार्केट में मनी को बढ़ा भी सकता है और मनी को घटा भी सकता है। आरबीआई के पास में कुछ टूल्स होते हैं। ओके, आप सिंपल लैंग्वेज में समझ लो कि आरबीआई, आरबीआई के पास में पावर है। हालांकि इसकी कुछ पॉलिसीज होती हैं, वो जब हम आगे डिस्कस करेंगे बैंकिंग सेक्टर्स को तब हम डिस्कस करेंगे इन सभी के बारे में कि आरबीआई के पास में कौन-कौन से टूल हैं। एक तो आरबीआई जो है वो मार्केट में लिक्विडिटी, मनी मतलब लिक्विडिटी को बढ़ा सकता है, मनी को बढ़ा सकता है। और दूसरा है गवर्नमेंट। गवर्नमेंट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा स्कीम में खर्चा करे तो इससे भी मार्केट में जो मनी है वो इंक्रीज होता है। तो इन सारी चीज़ों से क्या होगा, जब मार्केट में मनी इंक्रीज होगा मतलब डिमांड बढ़ेगी और इससे क्या आएगा, inflation आएगा। तो हमें क्या करना होगा, अगर हमें inflation को कंट्रोल करना है तो आपको मार्केट में क्या करना होगा, आपको मार्केट में मनी की अवेलेबिलिटी कम करनी होगी। और इसके लिए आरबीआई जो है वो अपने टूल्स का यूज़ करके मार्केट में मनी को कर देगा कम। अब ऐसा नहीं है कि आपके अकाउंट में से रुपए निकाल लेगा आरबीआई, ऐसा नहीं होता है। वो आरबीआई के कुछ टूल्स हैं, वो हम डिस्कस करेंगे तब आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर होंगे। अभी आप ये समझिए कि आरबीआई जो है वो मार्केट में, मार्केट में, मार्केट में, सॉरी, मार्केट में मनी की अवेलेबिलिटी को इंक्रीज भी कर सकता है और डिक्रीज भी कर सकता है। तो आरबीआई जो है वो अपने मॉनेटरी पॉलिसी का यूज़ करके क्या करेगा, मार्केट की जो मनी की अवेलेबिलिटी है उसको कमी या ज़्यादा करेगा। ओके, तो inflation को अगर हमें कंट्रोल करना है तो आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसी का यूज़ करके inflation को कंट्रोल कर सकता है। सीधे तरीके से inflation में आपको सिर्फ मार्केट में मनी की अवेलेबिलिटी जो है वो कम करनी है। ओके, दूसरी बात है deflation. Deflation में क्या होता है कि आपको मार्केट में मनी की अवेलेबिलिटी कम हो गई है और सप्लाई ज़्यादा हो गई है, मतलब डिमांड कम हो गई है और सप्लाई ज़्यादा हो गई है, तो आपको वही आरबीआई जो है वो मार्केट में मनी की अवेलेबिलिटी बढ़ा देगा और इससे जो है वो आपकी जो है मनी सप्लाई बढ़ेगी और दोबारा से इकोनॉमी बैलेंस हो जाएगी। तो inflation को कंट्रोल करने में आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहती है और deflation को कंट्रोल करने में गवर्नमेंट की जो फिस्कल पॉलिसी है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहती है। ओके, तो ये आज का हमारा demand and supply जो बेसिक कॉन्सेप्ट है इकोनॉमी का उसको हमने डिस्कस किया है। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप हमारे Telegram Channel के साथ में भी जुड़ सकते हैं। Telegram Channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। Okay, thank you.